दोस्तों इंस्पेक्टर दया की लफ स्टोरी चलती है इंस्पेक्टर श्रया की साथ इसके बारे में मैंने कई सारे वीडियो भी बनाया है और इस बारे में आप लोग जानते भी है लेकिन क्या होगा इंस्पेक्टर दया और श्रया की लफ स्टोरी का CID का Season 1 जो था वो October 2018 में बंद हो गया था दोस्तों ये तो आप सब जानते ही है और अचानक से इस शो को बंद करने का रहत से जो है वो क्या है ये अभी तक हमें नहीं पता इस बात को लेकर CID के दया और अभीजीत सर ने भी अपना गुसा सोशल मीडिया पर जाहिर किया था और दोस्तों कोई बात नहीं दो सल भी चुके हैं तीन साल दोस्तों शुरू हो चुके हैं तीसरा साल यानि कि 2021 की शुरूत हो चुकी है और अभी हम लोग आशा करते हैं कि CID के सीजन टू इसी साल हमें देखने को मिल जाए दोस्तों अगर आप भी इस मोहीं में हमारा साथ दना चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में CID लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करिए दोस्तों क्या CID के सीजन टू में दया और श्रया की शादी होगी क्या होगा इनका बेटा कहां जाएगे ये लोग हनीमून मनाने क्या क्या होने वारा है सब पुछ आपो इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों तो फटा फट से वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप चैनल उपे नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानि की जो घंटी का बटन है नीचे उसे जरूर दबा देचे तो दोस्तों दया और श्रया की लफटरी की शुरूआत CID के सीजन वान से ही हो गई थी लेकिन अच्छानक से CID के सीजन वान को जब बंद कर दिया गया तब CID के जो लोयाल फैन से जो CID को काफी पसंद करते हैं उनके मन में निराशच चा गई थी कि दया और श्रया में की लफटरी क्या होगा इन दोनों की शादी होगी या नहीं तो कोई बात नहीं दोस्तो CID के सीजन वान से इन दोनों की शादी लगभगते हैं पक्की है और शादी के बाद इनका एक खुशुरत बेटी भी होने वाली है और यह जो ख़बर है यह निकल कर सामने आ रही है दोस्तो दया और श्रया की बेटी उसकी जान को भी थोड़ा सा खत्रा आने वाला है दोस्तो लेकिन उस खत्रे से मामी पापा उसको बचा ही देंगे तो दोस्तो यह एपिसोल आपको बहुत ही चल देखने को मिलेगा जहांपे दया और श्रिया की बेटी के उपर आने वाला है बहुत ही बड़ा खत्रा आपका इस चीज़ के बारे में क्या कहना है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए मैं मिलता हूँ आप सबसे नेक्स विडियो में